इस समय हम चैन्नेई से महाबलीपूरम जा रहे हैं चैन्नेई से एसीया रोड जहां से स्टार्ट होती है 22 किलोमेटर से सफर हमने अलड़ी तया कर लिया है हाई ट्राफिक एरिया था लेकिन हम सुबह 820 को निकले तो kind of smoothly तया हो गया अभी रोड एकदम क्लियर है गाड़ी 70 80 की स्पीट पर अराम से चल रही है 38 किलोमेटर हमको और जाना है तो महाबलीपूरम हम लोग पहुंच जाएंगे तो इसीया रूट पे महाबलीपूरम से 15 किलोमेटर पहले क्रोकोडाइल बैंक है हम अंदर जा रहे है मेरे साथ इस हमें आजे हैं जो यहाँ पर असिस्टें क्यूरेटर है यह में दिखाएंगे इस जू को तो can you help us understand what this place exactly is So the Madras Crocodile Bank was set up in 1976, it's one of the oldest reptile conservation centres in India We breed several rare and endangered species of reptiles here, let's go have a look at some of them So these are green anacondas, the largest species of snake in the world These guys are only seven years old, they're already about three meters long, they'll get much bigger Young komodo dragon taking some respite from the heat in his enclosure These are the, we are the only zoo in India to exhibit komodo dragons These are about 150 young marsh crocodiles, the most common crocodile species found in India So this is our pair of green iguanas, they are one of the rare reptiles because they are completely herbivorous And these guys are native to Central and South America There are four types of snakes here, cobra, crate and two wiper This one is wiper Russell's wiper Russell's wiper all the way close to the plant and it's disturbing and very angry This is disturbing He is angry He is angry Yeah, very angry He is ready to bite and the door is disturbing very quiet only This is what a crate This is This one is named one of the common crate This common crate one is mostly dangerous This wiper would have 10 times more poisonous This is crate Yeah, crate common crate This will be bite one of one hour This leg one of the eating one of the baby rat will be eating प्रोल। आचू बाइब काइब काइब झाले। विस की के लिएक से लएक हैगे विए काइब तू अबोर एक प्रक विए्ट आचू साइब प्रेंट इनके लिए। अजया थंक विए अब्लासु टाम्यूनि आचू इस समय मैं Bob Marley restaurant में पहुंच चुका हूँ यहां से सबसे जो मस्त नजारा आरा न सी का देखते ही बन रहा है इन्होंने बोला आप तबा फिश खाओ और आपको किचन में दिखाते हैं हम बनाते कैसे हैं तो नीचे में किचन में जा रहा हूँ फिश को क्लीन करके डी फ्राय ह पेस्ट, नमक, मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर यह सब चीजें डाली उसको कुक किया बीच में एक दो बार विनेगर डाला और ग्रेवी तयार करके जो डी फ्राय फिश को इसमें शिफ्ट किया और जॉइंट कुकिंग करी इस फिश का तामिल में नाम है पाराई फिश अधर्वे इसको मालाबार ट्रैवलरी भी बोलते हैं इन्होंने काफी सारे वेजिटेबल्स ऐसा काटकर रख दिये तो पहले ज़रा फिश का व्यू लेली जाए विद लॉट अब मसाला इसमें चिली बहुत सारा है मिर को आड आड़ाई फिश होना चाहिए क्योंकि बड़ाई बनी गड़ाई पे है लेकिन इन्होंने इसका नाम तवा फिश रखा थेंक्यों मैं किचन में देखने कहता है बड़ा जल्द बाजी में सब कुछ हो रहा था एक बार तो मेरे को लगा कि इतना फासफा सब कुछ बना रहे है टेस्ट कसाएगा लेकिन ठीक है जो मसाला बनाया वो ठीक है टेस्ट अच्छा फिश के अदर चला गया दूसरा फिश सॉफ्ट मैंने तीन-चार बाइट काके देख लिए है फिस्ट आफ्ट है मैं सोच रहा था इसको अगर हम ग्रिल करके खाए तो भी फिश का तेस्ट अचा आना चाहिए पहली बर खा रहा हूं और वैसे भी फिश खाना तो मैंने भी हाली में तीन महिना पहले ही शुरू किया है तो I over a period of some time ये याँ पर chef है, ये डोनों staff है जो restaurant operations को support करते हैं and she's come from Netherlands, तो मैंने बुचा आप कबसे हो यह बदो, she says I'm here since last 10 days so मैं सीख रही हूं Indian food किया परवे, so how do you find Indian food? Yeah, well they let me taste a lot of food and it's very very tasty. Nice, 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 nice connecting with you, thanks, achcha laga taste, great, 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 thank you, thank you, thank you, nice, bye-bye, thanks, bye-bye महाबलीपूरम गुमते गुमते इतना तो समझ में आगया कि लोग यहाँ पर जेनरली पसंद करते हैं Evening ये Late Evening में आना, seafood खाने प्लस सीख नजारा देखने, इस समय मैं जा रहा हूं Instant Karma, चलके देखते हैं क्या वेलबल है Instant Karma में अंदर आके मैंने इंसे पता लगाया कि इनका क्या फेवरेट स्टार डिश है तो इन्होंने बोला कि पिजार काफी लोग पसंद करते हैं यहाँ पर लेकिन मैं कुछ seafood में खाना चाहता था तो मैंने अपने लिए प्रॉंज मंगाया है तो इन्होंने डी-fry करके यह दिया है प्रॉंज थोड़ा सा निम्बू डालिया जाए, at least on one side small size prawns है, but it decent level पर marination है, ना कम ना ज्यादा, एक normal marination होती है उसके बाद उसको deep fry कर दिया, धनिया वगरा से garnish कर दिया, वैसे मैंने आम तोर पर देखा लोग prawns, drinks के साथ काफी ज्यादा पसंद करते हैं, तो मैं यहाँ पर पूछ रहा था 5-0 निट पहले कि, drink के साथ पसंद मैं खाते-खाते सोच रहा था, यह हलका सान है मिरेको फ्लेवर सा आ रहा है, इमली का, बहुत हलका फ्लेवर है, खटास नहीं कह सकते हैं, लेकिन इतना हलका है कि वो उपर से फ्लेवर निको जाने जासा सीन है, साथ में एक काम ऐसे combination में अनलाईज कर रहा था, कि इंडियन मसाला मतलब लार्जली और सौथ इंडियन मसालों के अंदर कड़ी पत्ते का फ्लेवर, यह दोनों चीजे ना अच्छा combination दे रही है, इसके अंदर, साथ में प्रॉंस फ्रेश हैं, that is perhaps the reason, मिरेको पसंद आ रहे हैं और मैंने फट-फट कर रही पूरा प्लेट का ली अज़ से लेकर फेबररी एंड तक या एट मार्च मार्च फर्स वी तक उसके बाद off-season में चला जाता है, क्योंकि जून, जुलाई, में के आसपास गर्मी काफी पड़ती है, तो इससे में वेदर थोड़ा हो रहे है, दुबैर का टाइम है, तो में भी मेरेको यह थोड़ा पसीन मेली बार आये हो, तो आप क्राइब ट्राइब करो, तो करें सीधी, making, cooking, okay, क्राइब को पानी में बॉइल किया, separately मसाला तयार करने के लिए कड़ाई में oil डाला, जीरा, ग्रीन चिली चॉप्ट, चॉप्ट अनियन, जिंजर गार्लिक पेस्ट, करी लीफ, सॉल्ट, हल्दी पाउडर, ब्लाक पेपर एड़ किया, थोड़ा सा पानी एड़ किया, साथ में क्यापसिकम एड़ करें, ग्रेवी को तयार किया, हाई फ्लेम कुकिंग करके, इन्होंने सेपरेटली एक टोमैटो ग्रेवी बनाईवे टोमैटो अनियन की, वो इसमें एड़ करी, और उसके इन्होंने दो पार्ट में, हाँ, पहले ही डिवाइट कर दिया, साथ मैंने राइस मंगाया, क्राब में यह नहीं समझ में आता कि इसके शुरुवात कहां से करनी है, हाला कि मेरा सेकंड एक्सपीरियंस है, अच्छा नहीं में भी मैंने खाया था, या, बड़ी मेनत और मु बहुत सॉफ्ट है, अब समझ में आया, यह शेल के अंदर से न, मीट निकालना पड़ता है, थोड़ी मेनत है, मेनत से ज़्यादा प्रैक्टिस होया काम है, बहुत सॉफ्ट है, मतलब, फीलिंग नहीं होता कि आप क्या खा रहे हो, बट वेरी-वेरी सॉफ्ट, जूसी भी है टेस्ट अंदर, जो मीट का है, और अभी मेरे, किसी से चेनही में समझाता तो मेरे को बोला था कि आप, जो यह क्लॉस हो इसको भी खा सकते हो, अगर आप ब्लैक पेपर अच्छी चोइस है, इस तरह से क्रैप फ्राई को खाने में, इस तरह से कुकु है, यह कह सकते हैं, कि चिली और ब्लैक पेपर मिलके ना मस्त फिलिवर दे रहे हैं, इस कॉम्बिनेशन में, यह क्लॉक अंतर मीट है, बैसा तो कटर से भी निकाल जा सकता है, बिना कटर के बहुत मुश्किल है, क्रैप खाना, और इसके लिए बड़ी सीरियस ट्रेनिंग के जरूरत है, पहले एक-दो बार के अंदर तो आदमी कन्फ्यूस ही हो जाए, कि खाना कहा है और क्या छोड़ना है, लेकिन आई तिंग मैं देरे-देरे मैनेज कर रहा हूँ, अगर इसकी बात करें इन पर्टिकूलर, तो इसमें एफर्ट से ज़्यादा स्किल इन वाल्ड है, समय लगेगा सीखने में, वापिस आगे सीबीच फेसिंग साइड में, यह नजार तो वाकि देखते है बन रहा है, इस तरह का अल्टिमेट एक्स्पिरियंस तो मैं पहली बार ले रहा हूँ, सामने देखो कितना खुरसूरत सांड और साथ में खा रहे हैं सीफूड, मैंने अपने लिए स्क्विड म कड़नी है, कड़े पता तो एकड़म होलसल में है, ना कि साबुद कड़े पती के लाबा ना इस पूरी मसाले की गेम के अंदर ना उसका फ्लेवर भी बहुत भेतरी नधंक से आ रहा है, क्रिस्पिनस मैं वापिस रिपीट कर रहा हूँ, अमेजिंग लेवल पे है, खाने स तो चाहिए चाहिए, इसको अगर अच्छे से इंजॉय करना है, लास्ट इंग, और स्क्विट, ये जो नजारा है इस जगा बैठ कर, ये टेस्ट को एनांस कर रहा है, गोज विदाउट सेंग, बापिस आप देखिए, कितना बस्त लग रहा है, लोग यहां पर शाम को आत सब्सक्राइब करती है, सर यहां के ओनर है, तो मैंनको बाइब बुलने यागे जाने से बहले है, I like this squid, in fact, first experience, but I enjoyed the crispness and the view, you know, sitting there and watching the sea view, was ultimate, in fact, I am still having a look at the sea, what else do you sell other than that? I have the here, the masala calamari, yeah, I had masala calamari, yeah, and this is a red snapper, this is a tiger prawn, and tuna fish, and this is still live lobster, we are caught today, thank you, my friend, welcome, okay, anyways, nice being here, thank you so much, yeah, you're awesome, last meeting you, thanks, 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 अभी महावलीपूरम से निकलने का टाइम हो चुका है, समय हो चुका है, 4.45 पे अगर 10 मिन अभी और रुग गे न, तो आज पका फ्लाइट मिस हो जाएगी, यहां से हमको चैनेई एरपोर्ट मोचने में कम से कम डाइगंटे लगने लगने वाले हैं, बदाए वीडियो आ अगर आप चैनेई आते हैं, तो समय निकाल के यहां जरूर आना चाहिए, इस्पेशली अगर आप सीफूड के शौकीन है, प्लस आपको अगर इस तरह से सी पसंद है, इतना क्लोजब व्यू में देखना, हमेशा की तरह मैं इंतजार करूँगा आपके कमेंट्स का, थांक है आते हैं, मैं गुण यहां इसमें कुष्ण परो, इस दो समय जईनी अजा मैं, परतल आते हैं, प्लस आना हसे है een पूर आपको पर यहां झाल झाल